आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी की बहुत ही टेस्टी मसालेदार सूखी सब्जी। आप इस सब्जी को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और यदि बच्चे arbi ki sabzi खाना पसंद नहीं करते तो एक बार अरबी इस तरीके से बनाकर उन्हें खिलाइए, वो भी इसे खूब चाव से खाएंगे। इस तरह से बनाई गई सब्जी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनती है और खाने में बहुत ही चटपटी लगती है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इस सुपर टेस्टी सब्जी को बनाने के लिए हमें चाहिए होगी अरबी। तो यहाँ पर टोटल मैंने 500 ग्राम अरबी का इस्तेमाल किया है और अरबी को अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है क्योंकि इसमें ऊपर काफ़ी मिट्टी चिपकी हुई होती है। तो अरबी को पानी में थोड़ी देर भिगो दें जिससे मिट्टी फूल जाए, फिर इसे इजीली वॉश किया जा सकता है। अब अरबी को हमें उबालना है तो इसके लिए एक प्रेशर कुकर में इसे ट्रांसफ़र करेंगे और अरबी पूरी डूब जाए पानी के अंदर उतना इसके अंदर पानी ऐड कर लेंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके इसे गैस पर चढ़ाएंगे और बस इसमें एक ही विसल हमें लगानी है। अब जैसे ही कुकर का प्रेशर ख़त्म हो जाएगा एक विसल लगाने के बाद, हम प्रेशर कुकर को खोलने के बाद अब अरबी और पानी को अलग कर लेंगे क्योंकि यदि इसी पानी में अरबी रही तो ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट होती रहेगी। तो बस अरबी को आप एक ही विसल में पकाएं वरना ये ज़्यादा ओवर कुक हो जाएगी। अब देखिए एक विसल लगाने से अरबी है वो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट भी हो गई है और बिल्कुल गली भी नहीं है। तो जब अरबी अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हम इसे इस तरह से छील करके तैयार कर लेंगे। अरबी को बॉईल करके लेने से इसका चिपचिपापन काफ़ी कम हो जाता है और यदि इस स्टेज पर आपको लगे कि अरबी आपके चिपक रही है हाथों के, तो आप हाथों के थोड़ा सा तेल लगा लें। तो अब अरबी को छीलने के बाद हम इसे काट लेंगे। तो इस तरह मीडियम साइज़ के पीसेस में मैं इसे काट करके तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो इसके लंबे पीसेस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो साइज़ मैंने रखी है आप देख ही सकते हैं, ना ही ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा मोटी है। ऐसा करने से अरबी को जब हम आगे भी पकाएंगे तो वो जल्दी से टूटेगी नहीं। यदि ज़्यादा छोटे या पतले पीसेस कर देते हैं तो अरबी क्योंकि सॉफ्ट हो गई है तो बहुत ही जल्दी से टूटने लगती है, फिर वो सब्जी थोड़ी मैशी सी हो जाती है तो खाने और देखने में इतनी अच्छी नहीं लगती है। तो सारी अरबी मैंने इसी तरह से काट करके तैयार कर ली है। तो चलिए अब सब्जी बनाने के लिए एक कढ़ाई के अंदर हम तेल भी गर्म होने के लिए चढ़ाएंगे और अरबी को स्पेशली सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। सरसों के तेल में इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो जैसे ही तेल अच्छा गर्म हो जाएगा इसके अंदर सबसे पहले हम एक छोटी चम्मच राई या सरसों डालकर इसे फूटने देंगे और फिर इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच अजवाइन, साथ ही जाएगी इसके अंदर 2 चुटकी हींग।
मसालों को बढ़िया से पका लेंगे। और तेल को मैंने कढ़ाई के अंदर अच्छे से फैला दिया है ताकि जब हम अरबी इसमें डालें तो वो कढ़ाई में चिपके नहीं। और अब ये अरबी के कटे हुए पीसेस कढ़ाई के अंदर ऐड कर लेंगे और लगभग 2 से 3 मिनट इस तरह लगातार चलाते हुए इन्हें तेल के अंदर पका लेंगे। तो इस तरह से तेल के अंदर भुनने से अरबी की जो लेस होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। इस वजह से अरबी की जो सब्ज़ी होती है वो बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनती है और खाने में टेस्टी हो जाती है। तो अरबी को मैंने 3 से 4 मिनट बढ़िया से भून लिया है। फिर इसमें हम 1 से 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। साथ ही आधा इंच अदरक का टुकड़ा मैंने इस तरह से बारीक काट करके लिया है, ये भी ऐड कर लेंगे। मैं इसमें प्याज लहसुन वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो प्याज और लहसुन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यदि आपको arbi ki sabzi में वो पसंद हो। लेकिन जब हम सूखी सब्जी बनाते हैं अरबी की तो इसमें अदरक और हरी मिर्च का ही टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। अदरक और हरी मिर्च को कुछ सेकंड पकाने के बाद अब इसके अंदर जाएंगे पाउडर मसाले, जिसमें लेंगे 2 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच डालेंगे इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर और इसमें आप अमचूर का पाउडर ज़रूर से डालें। तो 1 चम्मच ही मैंने इसमें अमचूर का पाउडर डाल दिया है और साथ ही इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अब स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे और बस अब मसालों के साथ अरबी को 2 से 3 मिनट फिर से भून लेंगे। तो इससे मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे और पूरी अरबी पर मसालों की बढ़िया कोटिंग हो जाएगी। और ये लीजिए, जो मसाले हैं वो भी बढ़िया से पक गए हैं। बहुत ही अच्छा कलर इनका आ गया है और काफ़ी अच्छे से ये अरबी के ऊपर कोट हो गए हैं। और अरबी भी आप देख सकते हैं बढ़िया सॉफ्ट थी, लेकिन ये बिल्कुल भी टूटी नहीं है। तो लास्ट में गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद इसमें डालें खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी बढ़िया से मिक्स कर लें। तो इस तरह से एकदम कम समय में हमारी बहुत ही चटपटी मज़ेदार arbi ki sabzi बनकर हो गई है तैयार, जो देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है और खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर से एक बार ये सब्ज़ी बनाकर देखिएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। आप इस सब्ज़ी को पूरी या पराठे के साथ खाएं, उनके साथ इसका कॉम्बिनेशन और भी कमाल का लगेगा। तो जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें प्लीज़ अपनी फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मैं फिर से मिलूँगी आपको एक ऐसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।